दोस्तों, भोले भंडारी, आज दिनांक सत्रह मार्च 2024 है। दोस्तों, मैंने अभी अभी Mission Great India के संचालित प्रोग्राम, डप्पा प्रोग्राम, जिसको श्री दीपक कुमार जी संचालित कर रहे थे, उसकी अफर्मेशंस अभी अभी सुनी हैं। ये समझ लो कि इन अफर्मेशन को सुनने के बाद मैं बड़ा तरोताज़ा हो जाता हूँ, एनर्जेटिक हो जाता हूँ। ऐसे समझ लो इतना हल्का फुल्का हो जाता हूँ जैसे कि मैं दूध से नहाया हूँ। हमारे जो मिशन के प्रोग्राम हैं वे एक ही लक्ष्य की तरफ इंगित करते हैं, how to make India great and world power. Bharat को इतना महान कैसे बनाएँ कि यह विश्व शक्ति वर्ल्ड लीडर बन जाए। इसके लिए आपके शब्दों में, आपके कार्यों में एक शक्ति आनी चाहिए। वह शक्ति आखिरकार आए कैसे? वह शक्ति असल में आपके शब्दों के बार बार रिपीटेशन से आती है और अकेले रिपीटेशन से नहीं आती। वह आपके मन में, शब्दों में, कार्यों में पवित्रता लाने से आती है। अब भाई इस पवित्रता को कैसे लाएं, ये एक अलग विषय है। यह एक खास ग्रेट गोल को अपनाने से आती है। यह शक्ति एक सभी के लिए परोपकारिक भावना से आती है। ऐसा ही नहीं कि अपना ही अपना भला करो और दूसरों को मर जाने दो। वह शक्ति वैज्ञानिक सोच से आती है। मान लिया आप परोपकारिक भावना तो रखते हैं, लेकिन आप में वैज्ञानिक सोच नहीं है। वैज्ञानिकता का मतलब सत्यता, ब्रह्मांडीय शक्तियों का उद्घाटन कि ब्रह्मांड अपना संचालन कैसे करता है। यदि आप में वैज्ञानिकता नहीं है तो आपके दूसरे अच्छी चीज़ें भी बेकार सिद्ध हो जाएंगी कि आखिरकार यह काम होता कैसे है, इसमें कहाँ क्या कमी रह गई, यह ऐसे कैसे हुआ और यह ऐसे कैसे नहीं हुआ।
भाई हाइड्रोजन और ऑक्सीजन मिले थे, लेकिन यह पानी क्यों बना या यह पानी क्यों नहीं बन गया? यही वैज्ञानिकता है, यही साइंटिफिक थिंकिंग है। जब हमारा सोच वैज्ञानिकता पर आधारित होगा तो आगे और भी रास्ते बनते जाएँगे। वैज्ञानिकता मतलब सत्यता सत्यता इसके बाद में नंबर आता है पवित्रता का। पवित्रता में सत्यता तो निहित है ही, उसके साथ साथ सत्यम शिवम सुंदरम का एक यह पुंज होती है, पवित्रता है। यदि अपने कार्यों में, शब्दों में आप पवित्रता लाएँ तो आपका काम बहुत आसान हो जाएगा। और सत्यता, पवित्रता के बाद में यदि आप ऐसा लक्ष्य निर्धारित करें जो सबके भले भले के लिए हो, सिर्फ अपने अपने लिए नहीं हो, तो वह चीज़ और भी कई गुना बढ़ जाएगी और आपके शब्दों में, आपके कार्यों में शक्ति आएगी और चीज़ें अपने आप बनती जाएँगी। दोस्तों, अब मैं एक वैज्ञानिकता की, एक साइकोलॉजी की थोड़ी बात करूँ। आप और हम जो मानव पुत्र के रूप में इस धरा पर आए हैं, हर एक जीव अपने अपने अनुसार इस दुनिया में आया है। तो क्या है कि यह मानव, हम मानव ऐसे लगते हैं कि बहुत असहाय हैं, तो भी बहुत कुछ मायनों में हम असहाय नहीं हैं, क्योंकि हम उस परमपिता के पुत्र हैं, यानी उस उस दिव्य शक्ति की एक किरण है जो सारे ब्रह्मांड को आलोकित करती है। इसलिए चूँकि जैसे अनंत का एक हिस्सा भी अनंत होता है, जैसे इन्फिनिटी इन्फिनिटी का आधा हिस्सा भी अनंत होगा, उसका चौथा हिस्सा भी अनंत होगा, उसका दस परसेंट या उसका एक परसेंट ले लो तो भी वह अनंत होगा। इसी तरह से आप और हम में बड़ी अद्भुत शक्तियाँ निहित है, लेकिन हमें पता नहीं कि वे क्या हैं। इसलिए हमें उन शक्तियों का उद्घाटन करना है और उद्घाटन इस तरह से करना है कि हमारे पसीने की कमाई ही नहीं, पसीने से ही कार्य नहीं, हमारी इच्छा शक्ति से कार्य संचालित होने लगें। और जब हम आगे बढ़ते जाते हैं, बढ़ते जाते हैं, तो आप में एक संकल्प शक्ति आती जाती है, डेवलप होती जाती है, जो परिस्थितियों को आगे से आगे उसी रूप में बनाती जाती है।
जिस रूप में उनको होना चाहिए। आज सुबह सुबह जैसे मैं कहता हूँ कि देव शक्तियाँ मुझे बताती हैं, आज सुबह सुबह मुझे देव शक्तियों ने क्या बताया? मंगल मंगल सुन, भारत में जो आजकल चल रहा है वह कहीं ऐसा तो नहीं होगा। वे मुझे शिक्षा दे रही थी देव शक्तियाँ कि मंगल ये काम करो, वह काम करो, लोगों को ज़रूर जगाओ। भारत में जो आजकल हो रहा है वह कहीं ऐसा तो नहीं होगा। कैसा? कि हज़ारों साल से जो देश ग्लोबल हिस्ट्री के कूड़ेदान में फेंका हुआ है, हज़ारों साल से जो देश ग्लोबल हिस्ट्री के कूड़ेदान में फेंका हुआ है, कहीं ये सत्तर पिचहत्तर साल की आज़ादी, कहीं ये सत्तर पिचहत्तर साल की आज़ादी ऐसा टाइम, ऐसा फ़ेज़ तो नहीं है कि जिसमें उस कूड़े को सुखाया जा रहा हो, जिससे कि उसका जलना आसान हो जाए। मैं मनी मन सोचने लगा कि भाई देवगणों ने बड़ी मेरे को भयानक लेकिन इम्पोर्टेंट बात बताई है। हज़ारों साल से जो देश ग्लोबल हिस्ट्री के कूड़ेदान में फेंका हुआ है, कहीं ऐसा तो नहीं हो जाएगा कि ये सत्तर पिचहत्तर साल हमारे ऐसे ही सिद्ध हों जैसे कि घर के कूड़ेदान में पड़े हुए कूड़े को हम एक दो दिन के लिए धूप और हवा में डाल करके उसको सुखाते हैं कि भाई उसके बाद इसको जलाना आसान हो जाएगा। लेकिन जो आज हम देखते हैं कि भारत में जो हो रहा है वह बड़ा भयानक हो रहा है और लोगों, लोग अपने लालच की वजह से, अपने स्वार्थ की वजह से कुछ ऐसा ही मैनेज करते जाते हैं कि भाई ऐसा हो सकता है। क्या हो सकता है कि मतलब हमारा ही प्रभुत्व, हमारा किंगडम रहना चाहिए समाज में, अर्थ में, राजनीति में, धर्म में हमारे प्रभुत्व हो। चाहे देश एक कूड़ेदान में चला जाए, कूड़ेदान से भी चाहे वो उसको सुखा सुखा कर उसमें बत्ती लगा दी जाए, लेकिन यहाँ कंट्रोल हमारा होना चाहिए, ठेकेदारी हमारी रहनी चाहिए, प्रभुत्ता हमारी ही चलनी चाहिए यहाँ। और जब हम देखते हैं कि भारत में ऐसे ऐसे कांड हो सकते हैं, जैसा कि आजकल इलेक्टोरल बॉन्ड का चल रहा है, जैसा ईवीएम और पुलवामा के जो कांड हैं उनकी परतें अभी खुलनी बाकी हैं, और जो विदेशी ताकतें भारत की ज़मीन को दबा लेती हैं, उसमें एनक्रोचमेंट कर लेती हैं, और भारत के राजा लोग ये कहते हैं कहीं कोई नहीं घुसा, कहीं कोई ऐसा नहीं हुआ और बाकायदा पार्लियामेंट में जो बोलते हैं, ये एक भयानक संकेत है, सिम्पटम है कि हम, हमारे साथ कहीं और भी ज़्यादा बुरा नहीं हो जाए। हज़ारों साल से ग्लोबल हिस्ट्री के कूड़ेदान में तो जो फेंके हुए हैं, फेंका हुआ है भारत भारत गुलाम रहा है दो हज़ार साल तक। ये तो क्या है, पिछले सत्तर, पिचहत्तर साल से तो आज़ादी हमने ली है और हम उसी का उसी का अर्थ भी नहीं जानते, उसी का ये भी नहीं जानते कि उसका कैसे उपयोग किया जाए और आगे कम से कम ये रिपोर्ट रिपीट नहीं हो हमारा जो पुराना इतिहास है वो, कि हम ऐसा, लेकिन हम, हमको सभी को ध्यान रखना है। ये कोई ऐसे ही सोचने की बात नहीं है कि भाई वो तथाकथित कल के अवतार आ जाएगा, वो सबका भला करेगा। भाई वो चीफ जस्टिस ऑफ़ इंडिया ऐसा ऐसा कर देंगे और सबका भला हो जाएगा। वे अपना काम करते हैं, लेकिन उनको काम करने के लिए भी उनको बड़ी बैकिंग चाहिए, उनको भी बड़ी इंस्पिरेशन चाहिए, उनको भी बड़ी हिम्मत चाहिए लोगों की कि उनके पीछे लोग हैं, वे ऐसा कर देंगे तो ऐसा होगा। अकेला अकेला आदमी कोई नहीं काम कर कर सकता। देखो ना, कई लोग बड़ा अच्छा अच्छा काम करते हैं, जैसे जज लोया, जिनके विचारों की क्या दुर्गति हुई, और भी बहुत से काम। इस तरह से हम सबको ही जागरूक होना है, सबको जागरूक करना है और देश की साम्राज्यवादी ताकतें, सामंतवादी ताकतें, देश के जो ठेकेदार, जिनको सिर्फ़ अपना ही अपना भला सूझता है और किसी गरीब का भला नहीं सूझता, उन पर हमको ध्यान रखना है, कंट्रोल रखनी है, उन पर एक आई रखनी है कि कहीं ऐसा नहीं हो कि हज़ारों साल से जो देश ग्लोबल हिस्ट्री के कूड़ेदान में फेंका हुआ है, कहीं ऐसा तो नहीं कि उस कूड़ेदान को भी जलाने की नौबत आ जाए कि भाई ये सत्तर पिचहत्तर साल से ये इस कूड़ेदान का कूड़ा बहुत सूख लिया, अब इसको डिस्पोज कर देना चाहिए। हमें, हमारा सभी में, सभी का इसमें कर्तव्य बनता है कि हम कुछ कुछ न कुछ करें, थोड़ा थोड़ा ही करें। Mission Great India अपने अपने अनुसार थोड़ा थोड़ा जो करता जाता है, इसमें सभी आप देखें। सुबह के डप्पा प्रोग्राम में हिस्सा लें, जिसके लिंक हमारे दीपक जी के, उनके जो फ़ोन नंबर हैं, जिनको हम कई बार हमारे वीडियो में बोल चुके हैं, उनसे लें। हमारे, मेरे नंबर निन्यानवे पचास साठ पिचासी इक्यावन से लें, या किसी भी मेंबर से, किसी भी पार्टिसिपेंट से ले दें, लें तो सुबह आप इसमें शामिल हो सकते हैं। ये एक वैज्ञानिक आधारित प्रोग्राम है सुबह का ध्यान, प्रार्थना, प्रभु स्मरण एंड अफर्मेशंस प्रोग्राम। ये बड़ा अत्यद्भुत प्रोग्राम है। उसके बाद सारी शक्तियाँ खिंचती खिंचती इसके बाद हमारी तरफ़ अपने आप ही चली आएँगी, यदि हमारे कार्यों में, हमारे शब्दों में एक शक्ति हो, एक आकर्षण हो।
दोस्तों, हम जब शोध करते जाते हैं, अध्ययन करते जाते हैं तो हमें पता चलता है कि हम खाली वही कोई हाड़ मांस के लोथड़ी नहीं है। हम एक बड़े चैतन्य जीव हैं। हम ब्रह्मांड की संचालित शक्तियों में के एक हिस्से हैं। हम इस ब्रह्मांड का संचालन कर रहे हैं। परमात्मा तो कर ही रहा है, वही तो इस, इस ब्रह्मांड का क्रिएटर है, संचालक है, पालक है। लेकिन आप जब कोई भी काम करते हैं, जब कोई इरादा करते हैं, तो आपके मन से, शरीर से किरणें निकलती जाती हैं और वो दूर दूर तक फैली जाती हैं। थोड़ा संक्षेप में मैं आपको बताऊँ कि जैसे ही आप किसी सड़क के किनारे खड़े होते हैं, इस इंतज़ार में कि एक गाड़ी ऐसी आनी चाहिए, वो लोडिंग गाड़ी हो, वैली व्हीकल हो या सवारी गाड़ी हो, ऐसी आनी चाहिए जिसकी मुझे ज़रूरत है। जब आप ऐसा करते हैं तो आपके मन से, शरीर से एक विकिरण निकलते हैं और वे विकिरण ब्रह्मांड में सब जगह उस समय फैल जाते हैं और वे उन उन लोगों में जाकर एंटर कर, करते जाते हैं जिनको भी ऐसा करना है। मतलब कि आपको तो गाड़ी चाहिए, लेकिन उन लोगों को सवारियाँ चाहिए, उन लोगों के लिए काम धंधा चाहिए, तो वे वहाँ जाकर उनको इंस्पायर करते हैं, करती हैं वो किरणें, वे जो कण आपसे निकलते हैं और उनमें स्फुरणा आती है कि चलो यार मैं तो आज ऐसा करूँगा, इधर जाता हूँ काम करने के लिए। इस समय जैसा हम अपने डब्बा प्रोग्राम में बोलते हैं, nothing happens by chance, this is the world of perfect law and order. यहाँ कुछ भी अकारण नहीं होता। और जैसा न्यूटन की गति के नियम के अनुसार होता है कि यहाँ कुछ भी अकारण नहीं होता, कोई चीज़ स्थायी रखी है तो स्थायी ही पड़ी रहेगी, कोई चीज़ मूविंग स्टेट में है तो वो मूविंग ही पड़ी रहेगी, जब तक भी कि उस पर कोई बल नहीं अप्लाई किया जाए। बल चाहे वो फिजिकल फोर्स हो, चाहे मेंटल फोर्स हो, चाहे किसी और प्रकार का हो, उसमें इंटरफेरेंस करने के लिए, उसको चलाने के लिए, उसको आगे बढ़ाने के लिए तो कोई शक्ति चाहिए, वरना वह चीज़ उसी अवस्था में रह जाएगी। चलती है तो वो चलती रहेगी और स्थायी पड़ी है तो वह पड़ी ही रहेगी। अभी अप्रैल के लास्ट वीक में हमारा Mission Great India का, सभी ऐसी महान आत्माओं का, ग्रेट माइंड्स का एक समागम होता है, फैमिली प्रेम मिलन समारोह होता है, जिसमें हम इकट्ठे होते हैं, जिसमें सारे ध्यान प्रार्थना के प्रयोग प्रयोग किए जाते हैं और गरीबों के लिए, छोटे भाइयों के लिए डिस्ट्रीब्यूशन का प्रोग्राम होता है। हमारा Mission Great India का जो विजन डॉक्यूमेंट है, ग्रेट इंडिया डॉक्यूमेंट, उसके डिस्ट्रीब्यूशन के प्रोग्राम होते हैं और भी इस तरह के कई प्रोग्राम होते हैं। जो भाई भी जाना चाहें तो अप्रैल के लास्ट वीक में श्रीनगर कश्मीर में प्रोग्राम है, तीन चार दिनों का प्रोग्राम है, सत्ताईस अप्रैल से लेकर तीस अप्रैल तक का। जो जो भी इसमें हिस्सा लेना चाहें, हमारे वीडियो में कई वीडियो में कई जगह नंबर दिए हुए होते हैं हमारे कार्यकर्ताओं के, सम्मानीय सदस्यों के, उनसे संपर्क करके उसमें आप हिस्सा ले सकते हैं। जितना भी जिसके बस की है वो करें। इस बहाने से बच्चों की कश्मीर की ट्रिप हो जाएगी और हमारे मिशन के कार्य आगे बढ़ते रहेंगे और सस्ते में हमारी टूरिंग होती है। इस सामूहिक प्रोग्राम होते हैं, इसलिए आज के मेरे इस वीडियो का, इस संबोधन का उद्देश्य यही है कि आप और हमें बड़ी शक्तियाँ निहित है। We have the powers, you have the powers, you know not. किसी महापुरुष ने कहा है कि आप में वे शक्तियाँ हैं जिनको आप जानते ही नहीं, और वे शक्तियाँ कुलबुला कुलबुला रही हैं कि हम ये कर दें, ये कर दें, ये कर दें, लेकिन हमें उनका पता ही नहीं है कि वे शक्ति हमारे अंदर कुलबुला रही हैं बाहर आने के लिए, अपना काम करने के लिए। लेकिन जब तक हम उनको डायरेक्ट नहीं करें, वे अपना काम नहीं कर सकेंगी या फिर उल्टा काम ही कर सकती हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। यही आज का छोटा सा संबोधन। आप सुबह डब हमारे डप्पा प्रोग्राम, ध्यान प्रार्थना प्रभु स्मरण के प्रोग्राम में ज़रूर हिस्सा लीजिए। आप शुरू तो करिए, फिर आप देखेंगे कि आप इस प्रोग्राम में रेगुलर हिस्सा लेंगे और अपने इष्ट मित्रों को भी इसमें शामिल करते जाएँगे। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।